दोस्तों यकीन मानिए, इतनी स्वादिष्ट सब्जी, इतनी टेस्टी सब्जी और इतने अलग स्टाइल से बनी हुई सब्जी आपने कभी नहीं खाई होगी। तो दोस्तों आज हम एक बार फिर से हाजिर हैं एक और नई वीडियो के साथ, एक और नई रेसिपी लेकर। वैसे तो हम अक्सर ये बना के खाते रहते हैं, लेकिन दोस्तों आपने ये रेसिपी कभी भी नहीं बनाई होगी, नहीं खाई होगी। आज हम कुछ इस तरीके की रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाले हैं। आप अगर इस सब्जी को बनाना मिस कर देंगे ना तो एक बेहद स्वादिष्ट सब्जी मिस कर देंगे। एक बार दो, दोस्तों आप ये वीडियो देख लेंगे ना तो गारंटी है कि ये सब्जी आप बनाने वाले हैं और खाने वाले हैं, सभी को खिलाने वाले हैं। चलिए दोस्तों, तारीफ़ अब मैं नहीं, आप करेंगे जब आप इस सब्जी को बनाएंगे। तो चलिए इस वीडियो को पूरा देखिए, उसके बाद इस सब्जी को बनाकर ट्राई कीजिए और हमें कमेंट में बताइए कि हाँ वाकई में सब्जी कितनी मज़ेदार बनी है। चलिए वीडियो को आगे बढ़ा लेते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं chanchal, आप सभी का स्वागत है Rc food kendra में।
हेलो फ्रेंड्स, और मैं हूं राहुल। आप सभी का स्वागत है Rc food kendra में।
सो फ्रेंड्स, ये रेसिपी बनाने के लिए इसमें हम ऑयल डाल देंगे। तो मैं ये अराउंड दो से तीन टेबलस्पून ऑयल डाल रही हूँ और ये सरसों का तेल है। आप चाहो तो इसे घी में या रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हो। तेल गरम होने के बाद वन टीस्पून जीरा डाल देंगे। जीरा हमारा ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हरी मिर्च। दो से तीन हरी मिर्च है ये दोस्तों। मिर्ची को हल्का सा सौते कर लेंगे। अब दोस्तों ये बड़े साइज़ का बारीक कटा प्याज है, आप मीडियम साइज़ के दो ले सकते हो। इसे भी डाल के सौते कर लेंगे। प्याज को एक मिनट तक सौते कर लेंगे दोस्तों। गैस का फ्लेम इस टाइम दोस्तों मीडियम कर लेंगे। प्याज हमारा हल्का सौते हो गया है। इस टाइम हम वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। आप चाहो तो इसे काट के भी डाल सकते हो। मिक्स कर लेंगे और प्याज को ब्राउन कर लेंगे। अब दोस्तों प्याज हमारे ब्राउन भी हो गए हैं। अब इस टाइम हम डाल देंगे टमाटर। दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर डाल देंगे। बारीक काट के ही डालिए दोस्तों, आप चाहो तो इसे पीस के भी डाल सकते हो। अब साथ में हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून मिर्ची पाउडर। आपको जैसा भी तीखा पसंद हो उस हिसाब से आप डाल सकते हो। टू टीस्पून धनिया पाउडर और वन टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्ची, ये देगी मिर्च है और ये तीखी नहीं होती दोस्तों, इसे बस कलर के लिए यूज़ किया जाता है। अब इन टमाटरों के साथ ये मसाले मिक्स कर लेंगे ताकि मसाले अच्छे से पक जाए टमाटर के साथ। अब बिल्कुल लो फ्लेम करके इसे ढक के तीन से चार मिनट तक पका लेंगे। अब दोस्तों मैंने ये दो आलू लिए हैं, इसे हम मिक्सी जार में डाल देंगे काट करके। अच्छे से वॉश करने के बाद इसे कट कर लेंगे और इस तरीके से काट के डाल देंगे।
मैंने दोनों आलूओं को काट लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे ये दो हरी मिर्च, इस तरीके से तोड़ के डाल देंगे। अब दोस्तों इस आलू का पेस्ट बना लेंगे। अब एक बर्तन में इस आलू पेस्ट को डाल देंगे। अब दोस्तों इस आलू के पेस्ट में हम ये बेसन डाल देंगे। तो ये अराउंड तीन से चार टेबलस्पून बेसन होगा। ज़रूरत पड़ने पे हम और डाल देंगे। मिक्स कर लेंगे एक बार। सो फ्रेंड्स, इसमें हमें बेसन की और ज़रूरत है तो इसमें और बेसन डाल लेंगे। ये दो से तीन टेबलस्पून और बेसन डाल रही हूँ मैं। मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरीके की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। अब दोस्तों इसमें हम एक छोटा चम्मच नमक डाल देंगे और एक छोटा चम्मच देगी मिर्च, एक छोटा चम्मच जीरा और एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों इस बैटर में हमने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला, ना आलू पीसते समय और ना बाद में। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरीके की हमारी बैटर की कंसिस्टेंसी रहनी चाहिए। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे इस चैनल को और बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप सभी को मिलती रहे। तो हमारा बैटर तो हो गया है रेडी दोस्तों। अब दोस्तों एक पाइपिंग बैग ले लेंगे और इस बैटर को इसमें डाल देंगे। अगर आपके पास दोस्तों पाइपिंग बैग ना हो तो दूध की थैली का भी आप यूज़ कर सकते हो। दूध की थैली थोड़ा सा फाड़ के और ये बैटर भर सकते हो उसमें। अब हम इस तरीके से उठा के और इस तर यहाँ से काट लेंगे। अब दोस्तों मसाले चेक कर लेते हैं। तो मसाले ने हमारा तेल छोड़ दिया है, ये देखिए। अब दोस्तों इसमें हम डाल देंगे आधा कप दही। ये दही मैंने फेंट लिया था तो फेंट के ही डालिएगा। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। गैस का फ्लेम लो ही रहना चाहिए आपका और इसे कंटिन्यूसली मिक्स करिएगा, नहीं तो आपकी दही जो है फट सकती है। दही को अच्छे से हमने मिला लिया है और दही फटी भी नहीं है। अगर आपके पास दही नहीं हो तो इसमें क्रीम भी आप डाल सकते हो, क्रीम का टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा इसमें। अब हम दही को भी दो मिनट तक पका लेंगे। दो मिनट हो गए हैं, देख लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, तेल छोड़ चुका है हमारा मसाला। अब हम इसमें उसी कप से आधा कप पानी डाल देंगे और इसे एक बार अच्छे से मिला के हाई फ्लेम पे पका लेंगे। एक मिनट तक बॉईल होने देंगे इसे।
दोस्तों पानी हमारा बॉईल हो चुका है। अब जो हमने बैटर तैयार किया था वो बैटर हमें डाल देना है इसमें। तो चलिए बैटर डाल लेते हैं।
अब दोस्तों इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके बैटर डाल देंगे। ये देखिए इस तरीके से। आप चाहो तो दोस्तों चम्मच में भी इस तरीके से लेके और इस तरीके से आप डाल सकते हो। ये देखिए सारी जगह पे ये बैटर डाल देंगे थोड़ा थोड़ा करके।
तो दोस्तों अब हमें इसको ढक के पाँच मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देना है ऐसे ही। तो चलिए अब मिलते हैं पाँच मिनट बाद। गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है इस टाइम, ध्यान रहे इस बात का। सो फ्रेंड्स पाँच मिनट हो चुके हैं, चलिए देख लेते हैं इसको।
बोलो।
और ये देखिए ये कितने अच्छे से फूल चुके हैं, देख पा रहे हैं आप, बहुत अच्छी तरीके से ये फूल चुके हैं। अब दोस्तों हम इसमें एक कप पानी डाल रहे हैं। यकीन मानिए दोस्तों सब्जी एक बार बस आप बना के देखिए, आपको मज़ा आ जाएगा ये सब्जी बनाने में। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी सब्जी, बिल्कुल अलग टाइप की ये सब्जी है। एक बार बस ये रेसिपी ट्राई करके देखिए। दोस्तों अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, बट थोड़ा आराम से मिक्स करिएगा, थोड़ा जो है कि केयरफुल्ली, नहीं तो ये अंदर से जो है कि अगर कच्चा होगा तो ये पूरा टूट सकता है। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख पा रहे हैं कितना अलग अलग दिख रहा है एकदम, कितना इसका कलर कितना अच्छा दिख रहा है। आपको देख के महसूस हो रहा होगा कि सब्जी ये कितनी अच्छी बनी है, मज़ेदार। आपको देख के इस समय पता लग पा रहा होगा। और दोस्तों यकीन मानिए इस समय खुशबू इतनी बेहतरीन आ रही है ना, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है। आप बनाएंगे तो इस टाइम आपको इतनी अच्छी खुशबू महसूस होगी, आपको उस समय और भरोसा हो जाएगा कि सब्जी कितनी मज़ेदार होने वाली है। आपको सब्जी की कंसिस्टेंसी जैसी रखनी हो, थिकनेस जैसी रखनी हो, उस हिसाब से आप पानी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, तो उसी हिसाब से पानी डाल लीजिएगा। हमने एक कप पानी डाला है। पानी डालने के बाद अब इसको ढक के अब दोस्तों इसे मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट और पका लेंगे। दोस्तों हमें करीब करीब पाँच मिनट हो चुके हैं, चलिए इसको देख लेते हैं। ये देख पा रहे हैं सब्जी भी रेडी है बिल्कुल। तो दोस्तों हमारी सब्जी रेडी हो चुकी है। दोस्तों एक बार दिखा देता हूँ मैं आपको। ये देखिए कितने अच्छे से ये पक चुका है, बिल्कुल मुलायम हो चुका है, बहुत अच्छे से पक चुका है और बिल्कुल सॉफ्ट है, देख पा रहे हैं आप। चलिए अब हम इसमें हरा धनिया डाल देते हैं। हमने इसमें डाल के इसको मिला लिया है। अब दोस्तों गैस बंद कर देंगे। सब्जी हमारी रेडी हो चुकी है पूरी तरीके से। अब हम सर्व कर लेंगे। सो फ्रेंड्स हमने कर लिया इसे सर्व और कर लिया है इसे अच्छे से गार्निश। दोस्तों देखने में आपको सब्जी कैसी लग रही है एक बार हमें कमेंट करके बताइए। और दोस्तों मुझे वैसे तो पूरा भरोसा है कि आपको सब्जी बेहद टेस्टी लग रही होगी देखने में।
तो दोस्तों फटाफट इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिए। जो भी हम वीडियोस अपलोड करेंगे उन सभी की नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंच जाएगी। और दोस्तों इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। और दोस्तों जो है कि हमें कमेंट करके ये भी बताइएगा कि आपको और कौन सी रेसिपी देखनी है, ये भी हमें बताइएगा। कोई रेसिपी हो, फरमाइश हो तो ये आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, कोई सुझाव हो तो हमें बता सकते हैं। तो चलिए एक बार इसको टेस्ट करके देखा जाए। दोस्तों बस एक बार इस सब्ज़ी को ट्राई कीजिए और जो कि खाइए और खिलाइए सबको। देखिए आपको तारीफ़ ना मिले ना तुम तो बताइएगा। ये आपकी सबसे फेवरेट सब्जियों में से एक हो जाने वाली है। जैसे ज़्यादातर लोगों की फेवरेट होती है मटर पनीर, शाही पनीर, चाप वगैरह जो फेवरेट होती है ना, उसी तरीके से ये सब्जी भी आपकी फेवरेट हो जाने वाली है। वैसे मटर पनीर, शाही पनीर वगैरह ये सारी जो सब्जियां हैं, अगर इनकी रेसिपी देखनी हो तो हम आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुके हैं, वो भी वीडियो आपको जो है कि मिल जाएगी, लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और उसका और जो है कि आपको ऊपर आई बटन में भी लिंक मिल जाएगा। और हमने जीरा राइस की रेसिपी आपके साथ शेयर की हुई है, वो आपको देखनी हो तो वो भी आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो चलिए एक बार टेस्ट करते हैं। दोस्तों सब्जी इतनी स्वादिष्ट बनी है ना, मैं आपको क्या बताऊं। मेरे कहने से बस एक बार इस सब्जी को ट्राई करके देखिए, बना के देखिए। तो चलिए दोस्तों अब आप लीजिए इस बेहद स्वादिष्ट सब्जी का मज़ा, और अब हम मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए bye bye and take care.
Bye bye and take care.